दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि बॉलीवुड एक्ट्रेस jacqueline fernandez हाजिर हुई ईडी दफ्तर। अगर आप भी जाना चाहते हैं तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। बॉलीवुड एक्ट्रेस jacqueline fernandez Sukesh Chandrashekhar से जुड़े 200 करोड़ रुपए के वसूली मामले में ईडी के दिल्ली स्थित कार्यालय में बुधवार को पेश हुई। jacqueline fernandez को ईडी ने पूछताछ के लिए समन जारी किया था। बताया जा रहा है कि अभिनेत्री ने ईडी सुकेश चंद्रशेखर को लेकर सवाल जवाब करना चाहती हैं। बता दें कि ईडी इससे पहले भी jacqueline fernandez को पूछताछ के लिए बुला चुकी है। इससे पहले रविवार को jacqueline fernandez को एयरपोर्ट पर रोका गया था। हालांकि बाद में एक्ट्रेस को छोड़ दिया गया। ईडी ने एक्ट्रेस के खिलाफ लुकआउट सर्कुलर नोटिस जारी किया था, जिसकी वजह से jacqueline fernandez को एयरपोर्ट पर रोक दिया गया था। मुंबई एयरपोर्ट पर रोके जाने के बाद ईडी ने jacqueline fernandez को एक बार फिर से पूछताछ के लिए समन जारी किया था। गौरतलब है कि सुकेश चंद्रशेखर तिहाड़ जेल के कॉलर आईडी में गड़बड़ी करके जैकलिन, नोरा और अन्य सेलिब्रिटीज को फोन करता था। रिपोर्ट्स के मुताबिक ठग सुकेश चंद्रशेखर jacqueline fernandez से अपनी असली पहचान छिपाकर किसी बड़ी पर्सनैलिटी के नाम पर कॉल किया करता था। बॉलीवुड एक्ट्रेस का भरोसा जीतने के लिए उसे महंगे फूल, चॉकलेट और गिफ्ट भेजने लगा था। तो गाइज, आपको जैकलिन से जुड़ी ये लेटेस्ट अपडेट कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइएगा।